हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरा youtube channel Subah study पे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास। आज हम लोग पढ़ेंगे जो एडुटेरिया का PRACTICE SET लगा रहे हैं उसका अगला पार्ट। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें पहला क्वेश्चन हो जाएगा, नामचिक नामफुक कोयला क्षेत्र किस राज्य में अवस्थित है? तो ये अवस्थित है अरुणाचल प्रदेश में, जिसका प्राचीन नाम कहेगा तो नेफा नगर था। झारिया कोयला क्षेत्र कहेगा तो झारखंड में है और बैलाडीह प्रसिद्ध है छत्तीसगढ़ में लौह अयस्क उत्पादन के लिए। दो नंबर हो जाएगा, एक भू उपग्रह अपने कक्ष में निरंतर गति करता है, यह अपकेंद्र बल के प्रभाव से होता है जो प्राप्त होता है तो पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण से। क्वेश्चन कर रहा है कि एक भू उपग्रह अपने कक्ष में निरंतर गति करता है, यह अपकेंद्र बल के प्रभाव से होता है जो कि प्राप्त होता है तो पृथ्वी द्वारा उपग्रह पर लगने वाला गुरुत्वाकर्षण बल से। भू उपग्रह या तुल्यांकी उपग्रह के जो आवर्तकाल होता है ये होता है चौबीस घंटा का और इसकी ऊंचाई कहेगा तो लगभग छत्तीस हज़ार किलोमीटर होता है। आगे देखेंगे तीन नंबर हो जाएगा, खतरे के संकेत के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि इसका जो प्रकीर्णन होता है सबसे कम होता है और इसका तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है और इसी कारण इसका प्रकीर्णन कम होता है, जिसके कारण ये खतरे के सिग्नल के लिए लाल प्रकाश का प्रयोग किया जाता है। आगे देखेंगे, आगे हो जाएगा चार नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, एक समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या होती है तो एक समतल एक समतल दर्पण की जो वक्रता त्रिज्या होती है ये अनंत होती है और एक आदर्श तरल पदार्थ की जो श्यानता होता है वो होता है शून्य। एक आदर्श तरल पदार्थ की जो श्यानता होता है ये होता है शून्य। पाँच नंबर हो जाएगा, पसीने का मुख्य उपयोग क्या है? तो ये शरीर के ताप को नियंत्रित करता है। पसीना शरीर के ताप को क्या करता है? तो नियंत्रित करता है और इसमें वाष्पन के कारण शरीर को क्या होता है? तो ठंडा महसूस होता है। आगे देखेंगे छः नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा आयनिक यौगिक का गुणधर्म है? तो ये हो जाएगा इसका क्वथनांक एवं गलनांक उच्च होता है। निम्नलिखित में से कौन सा आयनिक यौगिक का एक गुणधर्म है? तो इसका क्वथनांक एवं गलनांक दोनों उच्च होता है। बल किसका गुणनफल है? तो बल गुणनफल है द्रव्यमान तथा त्वरण का। जो कहेगा कि बल का व्यंजन किससे प्राप्त होता है? तो न्यूटन की गति के दूसरा गति नियम से, जो कि होता है एफ बराबर एम, यानी कि बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण, और संवेग बराबर होता है द्रव्यमान गुणे वेग होता है संवेग बराबर। आगे देखेंगे आठ नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, गुरुत्वाकर्षण के सार्वभौमिक नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किए थे न्यूटन ने। टेलीस्कोप के खोज कहेगा किसने किया था? तो गैलीलियो किए थे। सौर मंडल के खोज किए थे कोपरनिकस पंद्रह सौ चालीस में, और सापेक्षता का सिद्धांत के खोज किए थे आइंस्टीन ने।
नौ नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन एक अणु परमाणु का कण नहीं है? तो ये हो जाएगा ड्यूट्रॉन, ये अणु या परमाणु का कण नहीं है। न्यूट्रॉन, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन है। नाभिक के अंदर मौजूद होता है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, और नाभिक के बाहर, नाभिक के बाहर होता है इलेक्ट्रॉन। आगे देखेंगे दस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, टेफ्लॉन क्या है? तो टेफ्लॉन हो जाएगा फ्लोरोकार्बन। टेफ्लॉन क्या है? तो फ्लोरोकार्बन, और इसका प्रयोग किया जाता है नॉन स्टिक बर्तन बनाने में। और अपमार्जक क्या है? तो ये सफाई करने में कार्य करते हैं। कीटनाशक कीटनाशक कौन सा है? तो डीडीटी जो है ये कीटनाशक कीटनाशक के अंतर्गत आता है, जिसका फुल फॉर्म हो जाएगा डाइक्लोरो डाइफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन हो जाएगा ग्यारह नंबर, निम्न में से कौन सा मृदा से संबंधित है? तो इसमें हो जाएगा एडेफिक, ये मृदा से संबंधित है और मृदा के अध्ययन को पेडोलॉजी कहते हैं। बारह नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सा वायु का अकार्बनिक गैसीय प्रदूषक है? तो ये हो जाएगा हाइड्रोजन सल्फाइड। निम्न में से कौन सा वायु का अकार्बनिक गैसीय प्रदूषक है? तो हाइड्रोजन सल्फाइड। सीएफसी क्या है? तो ये फ्रिज या एसी से निकलता है जो कि ओजोन परत को हानि पहुंचाता है। मीथेन का अन्य नाम कहेगा तो मार्स गैस हो जाएगा, और ये गोबर गैस प्लांट से निकलता है या धान के खेत से। फॉस्जीन क्या है? तो ये रंगहीन विषैली गैस है। फॉस्जीन ये रंगहीन विषैली गैस है। आगे देखेंगे तेरह नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन वास्तविक रूप से एक मीन यानी कि एक मछली का प्रकार है? तो ये जो कैटफिश है ये एक मछली का प्रकार है जो कि दक्षिण अमेरिका के अमेजन नदी में पाई जाती है। अमेजन नदी दुनिया की सबसे चौड़ी नदी है। चौदह नंबर हो जाएगा, जंतु कोशिका में निम्न में से क्या अनुपस्थित रहता है? तो जंतु कोशिका में सेलुलोज की कोशिका भित्ति अनुपस्थित रहती है और पादप पादप कोशिका में यह पाया जाता है। कोशिका भित्ति किसमें नहीं पाई जाती है? तो जंतु कोशिका में। किसमें पाई जाती है? तो पादप कोशिका में। केंद्रक के खोज किए थे रॉबर्ट ब्राउन, डेट कहेगा तो अठारह सौ इकतीस में। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किए थे अल्टमैन अठारह सौ छियासी में, और इसका नामकरण कहेगा तो किए थे बेंडा। आगे देखेंगे पंद्रह नंबर हो जाएगा, शरीर में अतिरिक्त ग्लूकोज ग्लाइकोजन में परिवर्तित होकर भंडारित रहता है, तो ये रहता है यकृत में, और ये भविष्य की ऊर्जा के लिए भंडारित रहता है। आमाशय के जठर रस से पेप्सिन और रेनिन एंजाइम निकलती है। पिताश पित्ताशय में जो पित्त रस है ये पित्ताशय में जमा होता है और इसका निर्माण होता है पित्त का यकृत से। पित्त का निर्माण होता है यकृत से, जमा होता है पित्ताशय में। अग्नाशय को मिश्रित ग्रंथि कहते हैं और ये यकृत सबसे मानव शरीर के बड़ा ग्रंथि है और यकृत के सब बाद कहेगा बड़ा ग्रंथि कौन सा हो जाएगा? दूसरा तो अग्नाशय हो जाएगा। और ये मिश्रित ग्रंथि है, बाह्यस्रावी और अंतःस्रावी ये दोनों है।
सोलह नंबर हो जाएगा, भोजन के वर्ग में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक होती है तो ये होती है वसा में। वसा के जो संश्लेषण होता है ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। और कार्बोहाइड्रेट बना होता है कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर। विटामिन हमें कोई भी ऊर्जा प्राप्त नहीं करती है। ऊतक का निर्माण होता है प्रोटीन से, ऊतक का निर्माण प्रोटीन से होता है। सत्रह नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, ऑक्सीजन का क्रांतिक ताप कितना होता है? ऑक्सीजन का क्रांतिक ताप कहेगा तो माइनस एक सौ अठारह डिग्री सेल्सियस होता है। और ऑक्सीजन के कहेगा समस्थानिक की संख्या कितनी है तो तीन है। हाइड्रोजन के भी समस्थानिक की संख्या तीन ही है। अठारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित पर विचार करें। इसमें लोहे में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है तो ये सही है, लोहा में जंग लगना एक रासायनिक परिवर्तन है। लवण जल जंग लगने के दर को बढ़ा देता है। जो लोहा में जंग लगता है तो लवण जो जल होता है ये दर को क्या करता है, उसकी भार को बढ़ा देता है, ये भी सही है। तो इसमें एक और दोनों, एक और दो दोनों सही है। आगे देख लेंगे, उन्नीस नंबर हो जाएगा, भारत की संसद के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें सी सही नहीं है। मंत्रिमंडल की जो मंत्रिमंडल है की सदस्यता निम्न सदन तक ही सीमित है, ये सही नहीं है। बाकी ऑप्शन देखते हैं। संविधान में एक संसदीय प्रणाली की सरकार का प्रावधान है, ये भी सही है। संसद का सर्वप्रमुख कार्य मंत्रिमंडल का प्रावधान करना, ये भी सही है। डी देखते हैं, मंत्रिमंडल को लोकप्रिय सदन में बहुमत का विश्वास प्राप्त करता है, ये भी सही है। जो संसद है इसका सदन कहेगा तो दो हो जाएगा और अंग कहेगा तो तीन हो जाएगा। संसद के सदन हो जाएंगे, उच्च सदन हो जाएगा राज्यसभा और निम्न सदन हो जाएंगे लोकसभा। और इसका अंग होता है लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। संसद तीन अंग से मिलकर बने होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। और संसद का गठन अनुच्छेद उनासी के तहत किया जाता है। आगे देखेंगे, बीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, केंद्र और राज्य सरकारों के बीच सत्ता के बंटवारे की व्यवस्था में बदलाव के लिए क्या आवश्यक है? तो ये हो जाएगा संसद के दोनों सदनों में विशेष बहुमत एवं आधे से अधिक राज्यों की मंजूरी। आगे देखेंगे, इक्कीस नंबर है, लेखानुदान संघ सरकार को अनुमति प्रदान करता है, तो ये निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से धन निकालने के लिए लेखानुदान जो है संघ सरकार को अनुमति प्रदान करता है, तो निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से धन निकालने के लिए। जो संचित निधि है इसका उल्लेख किया गया है अनुच्छेद दो सौ छाछठ के फर्स्ट में, और संचित निधि से धन निकालने का अनुमति देता है संसद। और आकस्मिक निधि का उल्लेख किया गया है अनुच्छेद दो सौ सड़सठ में, और आकस्मिक निधि से धन निकालने के लिए राष्ट्रपति से अनुमति लेना पड़ेगा। आगे देखेंगे, बाईस नंबर हो जाएगा, लोक लेखा समिति अपनी रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करती है? लोक लेखा समिति अपना रिपोर्ट प्रस्तुत करती है लोकसभा अध्यक्ष या स्पीकर को। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं अनुच्छेद 148 के तहत। और नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक इसे सार्वजनिक धन का संरक्षण, ये जो है सार्वजनिक धन का संरक्षण करती है। नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक सार्वजनिक धन का संरक्षण करती है। लोकलेखा समिति का गठन हुआ था 1921 में और इसमें टोटल 22 सदस्य होते हैं जो कि राज्यसभा के सात होते हैं और लोकसभा के 15 होते हैं। तेईस नंबर हो जाएगा, उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज को पेंशन कहाँ से दी जाती है? जो उच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त जज होते हैं उन्हें पेंशन भारत के संचित निधि से दिया जाता है और वेतन उस राज्य के संचित निधि से मिलता है। यहाँ ध्यान से देखिएगा, उच्च न्यायालय के जो सेवानिवृत्त जज होते हैं उनको पेंशन दिया जाता है भारत के संचित निधि से और उनको वेतन मिलता है राज्य के संचित निधि से। आगे देखेंगे चौबीस नंबर हो जाएगा, मंडल आयोग ने अपनी रिपोर्ट किस वर्ष प्रस्तुत की थी? मंडल आयोग ने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में प्रस्तुत की थी। मंडल आयोग का गठन हुआ था उन्नीस सौ उनासी में जनता पार्टी की सरकार में, उस समय प्रधानमंत्री मोरारजी देसाई थे। क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक का गठन किया गया था दो अक्टूबर 1975 में और सिडबी के गठन कहेगा तो 1990 में हुआ था और इसका मुख्यालय हो जाएगा लखनऊ। पच्चीस नंबर है, भारत का संघीय न्यायालय किस वर्ष स्थापित किया गया था? तो ये किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। और आरबीआई के गठन कहेगा तो एक अप्रैल 1935 में हुआ था। व्यक्तिगत आंदोलन की शुरुआत 1940 में हुआ था और ये कहाँ से हुआ था? तो पवनार से। 1940 में जो व्यक्तिगत आंदोलन हुआ था इसमें पहला व्यक्ति चुना गया था विनोबा भावे को और दूसरा व्यक्ति कहेगा तो जवाहरलाल नेहरू को चुना गया था। क्रिप्स मिशन भारत आए थे 1942 में। आगे देखेंगे 26 नंबर हो जाएगा। 26 नंबर में भाग भाग और विषय से मिलान करना है। भाग चार में क्या है? तो भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व का उल्लेख किया गया है जो कि लिया गया है आयरलैंड के संविधान से। भाग आठ में संघ एवं राज्य क्षेत्र का उल्लेख मिलता है। भाग कहेगा भाग सत्रह में किसका उल्लेख है? तो राजभाषा का। और भाग अठारह में उल्लेख किया गया है आपात उपबंध का जो कि लिया गया है जर्मनी के संविधान से। और पहली जो राजभाषा आयोग के गठन किया गया था वो किया गया था 1955 में और उसका अध्यक्ष आपसे पूछेगा तो बीजी खरे हो जाएंगे। आगे देखेंगे सत्ताईस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारतीय संविधान में संशोधन कर शिक्षा के अधिकार को कब जोड़ा गया? तो ये जोड़ा गया था एक अप्रैल 2010 में। और जो छियासीवां संविधान संशोधन हुआ था वह हुआ था 2002 में और इसमें 6 से 14 वर्ष के बच्चों के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की प्रथा दी गई थी, प्राथमिकता दी गई थी। आगे देखेंगे अट्ठाईस नंबर हो जाएगा, महाभाष्य के लेखक पतंजलि समकालीन थे, तो ये पुष्यमित्र शुंग के समकालीन थे। शुंग वंश के संस्थापक कहेगा तो पुष्यमित्र शुंग थे और उनकी कहेगा शुंग वंश की राजधानी कहाँ थी, तो विदिशा हो जाएगा। बुद्ध चरित के लेखक अश्वघोष हो जाएंगे और ये कनिष्क के दरबार में रहते थे। योग दर्शन के प्रवर्तक कहेगा तो पतंजलि हो जाएंगे। उनतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सुमिलित नहीं है, तो अठारह सौ सत्तावन में जो जो क्रांतिकारी भाग लिए थे, आपको बताना है कि कौन सा इसमें मिलान गलत है। कानपुर से थे नाना साहब, ये सही है। इलाहाबाद से थे लियाकत अली, ये भी सही है। बरेली से मौलवी अब्दुल्ला नहीं थे, मौलवी जो अब्दुल्ला थे ये अवध क्षेत्र से थे, अवध क्षेत्र से थे। तो बरेली से कौन थे, तो खान बहादुर खान थे बरेली से, खान बहादुर खान कहेगा तो बरेली से हो जाएंगे। और दिल्ली से थे बख्त खां, जिनका उपनाम बहादुर शाह था। आगे देखेंगे तीस नंबर हो जाएगा, दिल्ली सल्तनत के किस वंश ने सबसे कम समय तक शासन किया था? दिल्ली सल्तनत के सबसे कह रहा है कौन सा वंश था जो कि सबसे कम समय तक शासन किया था, तो वो वंश हो जाएगा खिलजी वंश। और दिल्ली सल्तनत के कौन सा वंश था जो कि अधिक दिन तक शासन किया था, तो वो वंश हो जाएगा तुगलक वंश। अधिक कहेगा तो कहेगा तो तुगलक वंश हो जाएगा और कम कहेगा तो खिलजी वंश हो जाएगा। और दिल्ली सल्तनत पर सबसे अधिक शासन करने वाला कहेगा शासक कौन था, तो शासक हो जाएंगे सबसे अधिक दिन तक शासन करने वाला बहलोल लोदी, जो कि लोदी वंश के संस्थापक थे। और दिल्ली सल्तनत के किस शासक में सर्वाधिक गुलाम रहते थे, तो ये फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल में सर्वाधिक गुलाम थे। इकतीस नंबर हो जाएगा, इनमें से किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी थी, तो ये दिए थे दारा शिकोह को। औरंगजेब ने आलमगीर की उपाधि दी, आलम औरंग आलमगीर के जो उपाधि था ये औरंगजेब ने ली थी और औरंगजेब के कहेगा कि जिंदा पीर के उपनाम से भी पुकारा जाता था। आगे देखेंगे बत्तीस नंबर हो जाएगा, निम्न में से किसने हितोपदेश का फारसी में अनुवाद किया था, तो ये किए थे ताजुल माली। हितोपदेश के फारसी में अनुवाद किए थे ताजुब ताजुल माली। और हितोपदेश जो था ये संस्कृत भाषा में नारायण पंडित लिखे थे। फैजी अकबर के दरबारी कवि था और रामायण के फारसी में अनुवाद करवाए थे बंदूनी ने। तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। निम्नलिखित घटनाओं पर विचार करना है, कह रहा है कि इन घटनाओं का सही क्रमानुक्रम बताइए। तो इसमें पहले हो जाएगा कुतुब मीनार का निर्माण जो कि ग्यारह सौ तिरानवे से शुरू हुआ था और कुतुब मीनार के निर्माण में नींव रखे थे कुतुब, कुतुबुद्दीन ऐबक और कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को पूरा करवाए थे इल्तुतमिश। और इसके बाद हुआ था फिरोज शाह तुगलक की मृत्यु तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी में और इन्होंने सर्वाधिक नहर के निर्माण करवाए थे। और इसके बाद हुआ था पुर्तगालियों का भारत में आगमन, जो कि वास्को डी गामा पहली बार कालीकट तट पर आया था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में और वहाँ पर इसका स्वागत किए थे वहाँ के राजा जमोरिन ने। और लास्ट में हुआ था विजयनगर के कृष्णदेवराय के शासनकाल जो था ये सबसे बाद में था, कब से कब तक था? पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ उनतीस तक। कृष्णदेवराय को बाबर ने भारत के सबसे महान शासक बताया था। आगे देखेंगे चौंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, ब्रिटिश साम्राज्य में रैयतवाड़ी भू राजस्व व्यवस्था कहाँ प्रचलित थी? ये प्रचलित थी दक्षिण भारत में। रैयतवाड़ी व्यवस्था कहेगा जनक किसे माना जाता है भारत में? तो थॉमस मुनरो को। और महालवाड़ी व्यवस्था के जनक माना जाता है एच मैकेंजी को। पैंतीस नंबर हो जाएगा, निम्न में से कौन सा क्षेत्र अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से प्रभावित नहीं था? तो ये हो जाएगा चित्तौड़। अठारह सौ सत्तावन के क्रांति से प्रभावित क्षेत्र हो जाएगा झांसी, लखनऊ, इलाहाबाद। इलाहाबाद से थे लियाकत अली, लखनऊ से बेगम, बेगम हजरत महल। आगे देखेंगे छत्तीस नंबर हो जाएगा, रामोसी विद्रोह सही रूप से किस भौगोलिक इलाके में हुआ था? रामोसी जो विद्रोह था ये हुआ था पश्चिमी घाट में। और रामोसी विद्रोह के नेता कहेगा तो चित्तर सिंह हो जाएंगे। रामोसी विद्रोह हुआ था पश्चिमी घाट में और नेता चित्तर सिंह थे। आगे देखेंगे सैंतीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि, प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? तो ये उड़ाए थे लॉर्ड डफरिन। और लॉर्ड डफरिन के कार्यकाल में ही अठारह सौ पचासी में ए ओ ह्यूम ने, ए ह्यूम ने कांग्रेस के गठन किए थे। और कांग्रेस का कर्जन, कांग्रेस के बारे में कर्जन के कथन था कि जो कांग्रेस है अपने पतन की ओर लड़खड़ा रही है और मेरी इच्छा है कि जब तक उसकी मृत्यु ना हो उसे मैं देखता रहूं। भारत में सहायक संधि के जनक कहेगा किसे कहा जाता है? तो भारत में सहायक संधि के जनक लॉर्ड वेलेजली को कहा जाता है। और सहायक संधि अपनाने वाला पहला गवर्नर कहेगा तो डुप्ले थे। श्वेत विद्रोह लॉर्ड रिपन के कार्यकाल में हुआ था और इल्बर्ट बिल भी पेश किया गया था अठारह सौ तिरासी में लॉर्ड रिपन के ही, लॉर्ड रिपन के ही कार्यकाल में। अड़तीस नंबर हो जाएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का सत्ताईसवां अधिवेशन कहाँ हुआ था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो सत्ताईसवां अधिवेशन हुआ था ये हुआ था बांकीपुर पटना बिहार में। और बिहार में कांग्रेस का अधिवेशन होने वाला ये पहला था जो कि बांकीपुर पटना के करीब हुआ था उन्नीस सौ बारह में और इसका अध्यक्षता किए थे आर एन मादोलकर ने।
कांग्रेस के जो लखनऊ समझौता हुआ था इसमें नरम दल और गरम दल मिल गए थे, ये हुआ था 1916 में और इसका अध्यक्षता किए थे अंबिका चरण मजुमदार, ए सी मजुमदार। और गया के कहे कांग्रेस के जो गया अधिवेशन था ये हुआ था 1922 में और इसका नेतृत्व यानी कि अध्यक्ष कौन थे तो चितरंजन दास थे। कांग्रेस का रामगढ़ अधिवेशन 1940 में हुआ था और इसका अध्यक्षता किए थे अबुल कलाम आज़ाद, जो कि कांग्रेस के सबसे अधिक दिन तक रहने वाले अध्यक्ष थे, जो कि 1940 से 46 तक थे और सबसे युवा कहेगा तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ही थे। आगे देखेंगे उनचालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्न पर्वत श्रेणी का दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम क्या होगा। आपको बताना है कि दक्षिण से उत्तर क्रम कौन कौन सा हो जाएगा, तो इसमें हो जाएगा दो एक चार तीन। तो पहले हो जाएगा धौलाधर पर्वत श्रृंखला, उसके बाद हो जाएगा पीर पंजाल श्रेणी, उसके बाद हो जाएगा जास्कर पर्वत श्रृंखला और उसके बाद हो जाएगा काराकोरम पर्वत श्रृंखला। जो कुल्लू घाटी है, ये हिमाचल प्रदेश का जो कुल्लू घाटी है ये पीर पंजाल और धौलाधर पर्वत के बीच स्थित है। और जास्कर श्रेणी का संबंध महान हिमालय से हो जाएगा। काराकोरम श्रेणी कहेगा तो ये भारत, पाकिस्तान और चीन तक फैली हुई है। आगे देखेंगे चालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत के किस क्षेत्र में वनों का ह्रास तेजी से हुआ है? तो ये पूर्वोत्तर क्षेत्र में वनों का ह्रास जो है तेजी से हुआ है। भारत में कहेगा सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? तो भारत में सर्वाधिक जैव विविधता पश्चिमी घाट और पूर्वी हिमालय में पाई जाती है। इकतालीस नंबर हो जाएगा, भारत में किस धार्मिक समूह की वृद्धि दर निम्न में से कम है? ऑप्शन के अनुसार सबसे कम कहेगा कि धार्मिक वृद्धि दर किसका कम है तो जैन धर्म का। जैन धर्म के संस्थापक कहेगा तो ये हो जाएगा ऋषभ देव। जैन धर्म के संस्थापक ऋषभ देव थे और जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कहेगा तो महावीर थे। बौद्ध धर्म के संस्थापक गौतम बुद्ध थे और सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक थे, जिनका जन्म हुआ था चौदह सौ उनहत्तर में तलवांडी पाकिस्तान में। और ईसाई धर्म के संस्थापक हो जाएंगे ईसा मसीह। आगे देखेंगे बयालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? तो इसमें मिलान करना है, तो इसमें डी जो है सबरी, सबरीगिरी परियोजना, सबरीगिरी जो परियोजना ये गुजरात में नहीं है, ये केरल में है। और गुजरात में कहेगा तो उकाई परियोजना है। उत्तरी कोयल परियोजना कहाँ है? तो झारखंड में, और झारखंड का राष्ट्रीय पक्षी भी कोयल है। शरावती परियोजना कर्नाटक में है, जो गया गड़सोपा नदी पे। और बाली मेला परियोजना कहेगा तो ये स्थित है उड़ीसा में। आगे देखेंगे तैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, भारत में पाए जाने वाले मैंग्रोव वनों के क्षेत्रफल के आधार पर आरोही क्रम में सजाएं, यानी कि बढ़ते हुए क्रम में सजाना है तो पहले हो जाएगा पीछावरम और इससे अधिक पाया जाता है गंगा गोदावरी क्षेत्र में, और इससे अधिक पाया जाता है भीतरकनिका में, और सर्वाधिक पाया जाता है एक नंबर पर सुंदरबन पश्चिम बंगाल में। भारत में मैंग्रोव वनों का क्षेत्रफल के अनुसार आपको बढ़ते हुए क्रम में बताना था तो पहले हो जाएगा पीछावरम, क्षेत्र, इससे आगे था गोदा गंगा और गोदावरी हो जाएगा और इससे ज़्यादा भितरकनिका हो जाएगा और सर्वाधिक सुंदरबन हो जाएगा। सबसे बड़ा कहेगा भारत में आर्द्र भूमि को क्षेत्र कौन सा है? तो सबसे बड़ा भारत में आर्द्र भूमि क्षेत्र कहेगा तो सुंदरबन हो जाएगा पश्चिम बंगाल, और सबसे छोटा आर्द्र भूमि क्षेत्र हो जाएगा रेणुका झील जो कि हिमाचल प्रदेश में है। आगे देखेंगे चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, अप्रत्यक्ष करों को प्रतिगामी कर व्यवस्था क्यों कहा जाता है? अप्रत्यक्ष करों को प्रतिगामी कर व्यवस्था क्यों कहा जाता है? ये सभी आय समूह पर समान दरों पर लगाए जाते हैं। अप्रत्यक्ष कर के अंतर्गत आ जाएगा तट शुल्क, उत्पाद शुल्क, मनोरंजन शुल्क, सीमा शुल्क और बिक्री शुल्क। इसका ट्रिक हो जाएगा तट से उत्पाद करके सीमा पर बिक्री करेंगे और मनोरंजन करेंगे। ये ट्रिक हो जाएगा अप्रत्यक्ष कर का। तट से उत्पाद करके सीमा पर बिक्री करेंगे और मनोरंजन करेंगे। तट शुल्क, उत्पाद शुल्क, मनोरंजन शुल्क, सीमा शुल्क और बिक्री शुल्क ये सभी अप्रत्यक्ष कर है। पैंतालीस नंबर हो जाएगा, पूर्ति अपनी मांग स्वयं निर्धारित कर लेती है, ये किसका कथन है? तो ये कथन है जेबी से के, और बाजार के नियम भी जेबी से दिए थे। पूर्ति अपनी मांग स्वयं निर्धारित कर लेती है, ये जेबी से के कथन है। अर्थशास्त्र के पिता एडम स्मिथ को कहा जाता है और अल्फ्रेड मार्शल का कथन था कि अर्थशास्त्र कला और विज्ञान दोनों का विज्ञान है। आगे अर्थशास्त्र कला और विज्ञान ये दोनों का विषय है। आगे देखेंगे छियालीस नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में से कौन सा कथन मूल्य ह्रास यानी कि डेप्रिसिएशन को सर्वोत्तम वर्णित करता है? तो ये कथन हो जाएगा सकल निवेश के मूल्य से किए गए लोप। निम्नलिखित में से कौन सा कथन मूल्य ह्रास को सर्वोत्तम वर्णित करता है? तो सकल निवेश के मूल्य से किए गए लोप। आगे देख लेंगे सैंतालीस नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, मुद्रा के अवमूल्यन के फलस्वरूप क्या होता है? तो मुद्रा के अवमूल्यन के फलस्वरूप ये सभी हो जाएगा। निर्यात व्यापार का प्रसार होता है, आयात व्यापार का संकुचन होता है और आयात स्थानापत्ति का प्रसार होता है। अभी तक भारत में मुद्रा अवमूल्यन कब कब हुआ है देख लेते हैं। पहली बार हुआ था उन्नीस सौ उनचास में, दूसरी बार उन्नीस सौ छाछठ में और तीसरी बार उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था और उन्नीस सौ इक्यानवे में दो बार हुआ था। अड़तालीस नंबर हो जाएगा, मुद्रा आपूर्ति किसके द्वारा नियंत्रित की जाती है? तो ये की जाती है आरबीआई के द्वारा। वित्त आयोग के गठन अनुच्छेद दो सौ अस्सी के तहत उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था। आगे देखेंगे उनचास नंबर हो जाएगा, निम्नलिखित में कौन बागवानी फसल के अंतर्गत नहीं आते हैं? तो ये हो जाएगा चाय और कॉफी, इन्हें वृक्षारोपण फसल कहा जाता है। मसाला उत्पादन में सर्वाधिक कहेगा कौन सा राज्य अग्रणी है? तो ये केरल हो जाएगा। मसाला, सब्जी और ये फल ये तीनों बागवानी फसल है।
आगे देखेंगे पचास नंबर क्वेश्चन हो जाएगा, श्वसन के दौरान किसका विघटन नहीं होता है? तो श्वसन के दौरान कह रहा है किसका विघटन नहीं होता है, तो विटामिन का, और विटामिन से हमें कोई भी ऊर्जा प्राप्त नहीं होता है। क्वेश्चन आपको दे देगा, चार ऑप्शन दे देगा, कहेगा कि इसमें से किससे कोई भी ऊर्जा प्राप्त नहीं होता है, तो इसमें हो जाएगा विटामिन। कह रहा है कि श्वसन के दौरान किसका विघटन नहीं होता है, तो विटामिन का। वसा के संश्लेषण कहेगा कहाँ पे होता है, तो वसा के संश्लेषण होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। प्रोटीन का संश्लेषण कहाँ होता है, तो राइबोसोम में, और कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण होता है यकृत में। आगे देख लेंगे कुछ वन लाइनियर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है, तो ये आधारित है नाभिकीय विखंडन पर, और हाइड्रोजन बम अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया पर आधारित है। नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में प्रयोग किया जाता है तो यूरेनियम का। नाभिकीय रिएक्टर में होने वाले अभिक्रिया को नियंत्रित के रूप में किसके छड़ का प्रयोग किया जाता है? नाभिकीय रिएक्टर में नियंत्रण के रूप में छड़ का प्रयोग किया जाता है बोरॉन और कैडमियम का। आगे देखेंगे, नाभिकीय रिएक्टरों में न्यूट्रॉन की गति को धीमा करने हेतु मंदक के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? तो मंदक के रूप में ग्रेफाइट और भारी जल का प्रयोग किया जाता है, और नियंत्रण के रूप में बोरॉन और कैडमियम के छड़ का। सूर्य एवं तारों में ऊर्जा का स्रोत है तो नाभिकीय संलयन है। कैंसर के इलाज में प्रयोग किया जाता है तो कोबाल्ट साठ का। आगे देखेंगे, आगे कुछ भौतिक राशि है और एसआई मात्रक है। भौतिक राशि हो जाएगा एसआई मात्रक और संकेत। लंबाई के हो जाएगा एसआई मात्रक मीटर और संकेत है एम। द्रव्यमान के किलोग्राम होता है और केजी। समय का सेकंड हो जाएगा और एस हो जाएगा। ताप का केल्विन होता है, इसका हो जाएगा संकेत के। विद्युत धारा का एम्पियर होता है और इसका संकेत होता है ए। ज्योति तीव्रता का हो जाएगा कंडेला और ज्योति फ्लक्स का होता है ल्यूमेन। पदार्थ का परिमाप का एसआई मात्रक मोल होता है, और ये छोटा है, ये छोटा है, ये छोटा है और यहाँ से बड़ा हो जाएगा। कहेगा कि भौतिक के भौतिक राशि का कहेगा मूल मूल मात्रक कितना है तो सात हो जाएगा। भौतिक राशि का ये सब मूल मात्रक है। ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है और वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम के लिंक है, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए या टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं सुबह स्टडी। कुछ सुझाव है, सलाह देना है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.